Hello, good evening friends. English with Pramod Kumar के प्लेटफॉर्म पर आप लोगों का वेलकम है। आप सभी लोग इस क्लास को अटेंड करें। एक क्लास जो है टेंस पर आधारित है। पूरा एक लेक्चर रहेगा जो आपके टेंस से संबंधित डाउट हैं, वो डाउट इसी वीडियो में समाप्त हो जाएंगे। ध्यानपूर्वक बस आपको वीडियो देखना है। ये वीडियो सभी बच्चों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हाई स्कूल में है, नाइन्थ में है, या फिर six, seventh, eighth class, tense पूछा ही जाता है। आज की क्लास में हम टेंस के बारे में डिस्कस करेंगे। आफ्टर दैट कुछ एग्जाम्पल देखेंगे जिसमें टेंस आपको पहचानना होगा कि कौन सा टेंस है, कौन सा टेंस होना चाहिए। थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा तो आप लोग ध्यानपूर्वक देखिएगा। चलिए भाई लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। टेंस, सबसे पहले हम देखेंगे कि भाई टेंस, टेंस जो है काल, समय, यानी समय को तीन भागों में बांटा गया है, जिसको काल बोलते हैं। काइंड्स ऑफ टेंस, टेंस के हम प्रकार देख लेते हैं। तो टेंस के जो काइंड्स होते हैं, टेंस के प्रकार जो होते हैं, ओनली थ्री, तीन ही प्रकार का टेंस होता है।
पहला जो टेंस हमारा होता है प्रेजेंट टेंस, सेकेंड टेंस होता है पास्ट टेंस, तीसरा जो टेंस हमारा होता है फ्यूचर टेंस। प्रेजेंट टेंस को वर्तमान काल कहते हैं, पास्ट टेंस को भूतकाल कहते हैं, फ्यूचर टेंस को भविष्य काल कहते हैं। ध्यान देने योग्य बात यह है कि प्रत्येक टेंस के चार-चार पार्ट्स होते हैं, भाग होते हैं, चाहे वो प्रेजेंट टेंस हो, चाहे वो पास्ट टेंस हो, चाहे वो फ्यूचर टेंस हो। पहला पार्ट इंडेफिनिट, दूसरा पार्ट कंटिन्यूअस। कंटिन्यूअस जो टेंस होता है इसको दो अदर नामों से जाना जाता है। कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है तो कंटिन्यूअस ना दे करके इम्परफेक्ट या प्रोग्रेसिव टेंस के नाम से पूछ लिया जाता है। तो आप लोग ध्यान रखें, कंटिन्यूअस, इम्परफेक्ट, प्रोग्रेसिव, ये तीनों एक ही टेंस के नाम हैं, प्रेजेंट कंटिन्यूअस। तो मैंने क्या बताया कि कंटिन्यूअस टेंस के दो अन्य नाम और हैं, इम्परफेक्ट, प्रोग्रेसिव। जो इम्परफेक्ट है वही इम्प्रोग्रेसिव है, कंटिन्यूअस है, यानी प्रोग्रेसिव, इम्परफेक्ट, कंटिन्यूअस। ध्यान रहेगा आप लोगों को। तीसरा जो पार्ट होता है परफेक्ट होता है। फोर्थ जो पार्ट होता है परफेक्ट कंटिन्यूअस होता है। अब एक एक हम टेंस को देखते हैं, फिर उसका रूल देखते हैं कि एग्जाम में यदि सेंटेंस आता है तो कैसे हम सेंटेंस को पहचानेंगे कि प्रेजेंट टेंस है कि पास्ट टेंस है कि फ्यूचर टेंस है। ध्यान दें आप लोग, ध्यान से पढ़िएगा आप लोग। अभी आगे एक्सरसाइज हम करवाएंगे जिसमें आप लोग टेंस बताएंगे कौन सा टेंस है। फर्स्ट प्रेजेंट टेंस, वर्तमान काल। जैसा कि मैंने बताया है वर्तमान काल के भी चार भाग होते हैं, present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस।
Present indefinite tense affirmative sentence का रूल होता है subject, verb, object plus other word. यानी यदि सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो वर्ब में यस या ई एस का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि जितनी भी वर्ब हैं वो सब प्लूरल होती हैं। तो वर्ब को सिंगुलर बनाने के लिए यस या ई एस का प्रयोग किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आगे ऊंची क्लास में पूछा जाता है। सब्जेक्ट एग्रीमेंट नाम का एक टॉपिक आता है, सब्जेक्ट और एग्रीमेंट। यदि सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर रहेगा, या सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल रहेगी। तो यानी अफर्मेटिव में दो rule, singular subject singular verb, plural subject plural verb, बाकी ऑब्जेक्ट प्लस अदर वर्ड ये दोनों में ही रहते हैं। नेगेटिव सेंटेंस में देखते हैं, सब्जेक्ट यदि सिंगुलर सब्जेक्ट है तो डज नॉट यूज करेंगे, प्लूरल सब्जेक्ट है तो डू नॉट यूज करेंगे। यदि सिंगुलर सब्जेक्ट है तो डज नॉट, यदि प्लूरल सब्जेक्ट है तो डू नॉट. फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करेंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करेंगे, फिर ऑब्जेक्ट लिखेंगे, फिर अदर वर्ड होगा। कंटिन्यूअस टेंस में देखते हैं, सब्जेक्ट होगा। कैसे पहचानेंगे टेंस अंग्रेजी का है, ये सेंटेंस इंग्लिश में लिखा होगा, हिंदी में पहचानने को नहीं आएगा, इंग्लिश में होगा। तो कैसे पहचानेंगे, सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के साथ में हेल्पिंग वर्ब इज है, एम है, आर है, और वर्ब में आईएनजी भी लगा है। ध्यान दीजिए आईएनजी भी होना चाहिए, नहीं तो पैसिव वॉइस का वाक्य होगा, इंडेफिनिट का टेंस होगा। पैसिव वॉइस में इज एम आर देख करके आप लोग कंटिन्यूअस टेंस लगा करके चले आएंगे परीक्षा में, फिर आप बोलेंगे सर जी ने गलत पढ़ाया, सर जी ने गलत पढ़ा दिया। ध्यान दीजिए, कंटिन्यूअस टेंस में इज एम आर प्लस साथ में वर्ब में आईएनजी भी लगा होना चाहिए। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस देखते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, ध्यान दीजिए, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस रूल क्या है? सब्जेक्ट लिखेंगे, हैज़ या हैव लगाएँगे, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाएँगे, फिर ऑब्जेक्ट लगेगा, फिर अदर वर्ड लिखा जाएगा। यानी सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो हैज़ लगेगा, प्लूरल सब्जेक्ट होगा तो हैव लगेगा। सिंगुलर के साथ हैज़, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ हैव, लेकिन दोनों के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस को देखते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट जो कंटिन्यूअस टेंस होता है, सब्जेक्ट, उसके बाद हैज़ बीन, फिर have been, has been, have been, वही रूल। सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हैज़ बीन, सब्जेक्ट प्लूरल है तो हैव बीन, फिर वर्ब में आईएनजी, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट होगा, ऑब्जेक्ट के बाद सिंस या फॉर लगेगा। आप जानते हैं पॉइंट ऑफ टाइम के लिए सिंस यूज किया जाता है, अन्यथा फॉर का यूज करते हैं। उसके बाद टाइम, फिर अदर वर्ड। अब देखते हैं पास्ट टेंस, भूतकाल। इसके भी चार पार्ट होते हैं, past indefinite tense, past continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense. Past indefinite affirmative का जो रूल होता है, सब्जेक्ट, वर्ब की सेकेंड फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट, फिर अदर वर्ड। ध्यान दीजिए कि पास्ट टेंस में जो अफर्मेटिव सेंटेंस होता है इसमें सिंगुलर और प्लूरल की कोई बात नहीं होती है, चाहे सिंगुलर सब्जेक्ट हो चाहे प्लूरल सब्जेक्ट हो, वर्ब की हम सेकेंड फॉर्म का ही यूज करेंगे। नेगेटिव सेंटेंस में यही सब नियम है, यही रूल अप्लाई होगा। सब्जेक्ट, उसके बाद डिड नॉट, उसके बाद वर्ब। यहाँ गलती से वेरी लिख गए, यहाँ पर वर्ब होना चाहिए। यहाँ क्या होगा? Verb, V E R V, verb, verb होना चाहिए यहाँ पर। ध्यान दीजिए।
सब्जेक्ट प्रेजेंट पास्ट कंटिन्यूअस की बात करते हैं तो सब्जेक्ट, उसके बाद वाज, उसके बाद वेयर, उसके बाद वर्ब, वर्ब में आईएनजी, आईएनजी के बाद ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बाद अदर वर्ड। यानी पास्ट कंटिन्यूअस जो टेंस होगा सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो वाज का प्रयोग होगा, यदि प्लूरल सब्जेक्ट होगा तो वेयर का प्रयोग होगा, आई के साथ वाज का प्रयोग होगा। पास्ट परफेक्ट टेंस देखते हैं। पास्ट परफेक्ट जो टेंस होता है उसका जो रूल है सब्जेक्ट, उसके बाद हैड, वर्ब की third form plus object plus other word. यानी सब्जेक्ट लिखेंगे, हैड होगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट होगा, फिर अदर वर्ड, अन्य शब्द लिखे होंगे। आपको ध्यान रखना है कि वर्ब और मेन वर्ब और वर्ब यानी हेल्पिंग वर्ब पर आपको ध्यान देना है। Past perfect continuous tense, subject, उसके बाद हैड, उसके बाद फिर बीन लगेगा, बीन के पश्चात वर्ब, वर्ब में आईएनजी plus object plus since या फॉर, फिर टाइम, फिर अदर वर्ड। इन्हीं रूल पर अप्लाई कुछ एग्जाम्पल हम आप लोगों से करवा रहे हैं, जो एक्सरसाइज आप करें और अपना जवाब, अपना कमेंट करें कि कौन सा टेंस होगा। आप लोग रेडी रहें। चलिए आप लोग जवाब करें। पहला सेंटेंस लिखा है, in which tense the following sentence is written. किस टेंस में वाक्य लिखा गया है। आपका सेंटेंस है I write letters to my brother. I write, I write letter to my brother. जवाब करिए आप लोग। चलिए आप लोग जवाब करिए।
I write letters to my brother. Option A present indefinite होगा या प्रेजेंट परफेक्ट होगा या पास्ट इंडेफिनिट होगा या फिर प्रेजेंट कंटिन्यूअस होगा। यदि आपने क्लास को ध्यानपूर्वक सुना होगा तो आप लोग आंसर जरूर कर पाएंगे। और ध्यान दें, इसी तरह के वाक्य कंपटीशन लेवल में या फिर हाई स्कूल की परीक्षा में, बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने हैं। हमने बताया था सब्जेक्ट होगा, सब्जेक्ट के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी होगी तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होता है। कौन सा टेंस होता है? प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। तो यहाँ पर आपका जो सही जवाब हो जाएगा option A. Option A is the right answer. Next question देखते हैं। When in a sentence, जब किसी टेंस में हैज और have is followed by third form of verb, which tense is it. Sentence कह रहा है जब किसी सेंटेंस में हैज हैव का यूज होता है, वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है, तो कौन सा टेंस होता है? प्रेजेंट परफेक्ट होता है या फिर पास्ट परफेक्ट होता है या फिर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस होता है या फिर पास्ट इंडेफिनिट टेंस होता है। चलिए आप लोग कमेंट करें। ऑप्शन ए होगा कि ऑप्शन बी होगा कि ऑप्शन सी होगा कि ऑप्शन डी होगा। जैसा कि मैंने बताया था, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में हैज या हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। सीधी सी बात आपको याद रखना है, हैज कोई भी टेंस आ जाए, कोई भी सेंटेंस आ जाए, उस सेंटेंस में हैज हैव लगा हो और प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी हो, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होता है। Option A is the correct answer. Question number three का आप लोग आंसर करें। In determining the tense of a sentence what is most important. चलिए आप लोग जवाब करें। डिटरमाइनिंग टेंस में ऑफ सेंटेंस, किसी भी टेंस की डिटरमाइनर में क्या इंपॉर्टेंट होता है? Subject of sentence, object of sentence, verb of sentence, conjunction of sentence. आप लोग जवाब करें, आप लोग जवाब करें।
इसका जो राइट जवाब होगा, राइट आंसर होगा verb of the sentence. Option C is the right answer. Sentence कह रहा है किसी भी सेंटेंस में व्हाट इज इम्पोर्टेंट, क्या महत्वपूर्ण होता है, वर्ब होती है। या सेंटेंस से वर्ब ही हटा दी जाए तो पूरा सेंटेंस का सेंस ही नहीं निकलेगा। चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर करें। What is the form of the past perfect continuous tense. देखिए जैसा कि मैंने रूल लिखा था उसी रूल पर यह बेस है कि पास्ट परफेक्ट, पास्ट भी है, परफेक्ट भी है, कंटिन्यूअस है। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का रूल क्या होता है? यहाँ पर पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का रूल पूछा गया है कि ऑप्शन ए है कि ऑप्शन बी है कि ऑप्शन सी है या फिर ऑप्शन डी है। हैज होता है प्रेजेंट परफेक्ट में, ए ऑप्शन तो ऐसे ही कट गया। हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं होगा क्योंकि परफेक्ट कंटिन्यूअस में बीन होता है, तो जिस सेंटेंस में बीन लगा होगा वो सेंटेंस सही होगा। ऑप्शन सी भी नहीं होगा, कह रहा हैड बीन प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये भी गलत हो जाएगा। Option D is the correct answer. Had been होगा प्लस वर्ब होगी, वर्ब में आईएनजी लगे हुए। कहने में बताया था subject plus had been plus verb में ING plus object plus since या फॉर, उसके बाद टाइम, फिर other word. Option D is the correct answer. Question number five, which tense is used for an action just completed. वो कौन सा टेंस होता है जिससे पता चलता है कि बिल्कुल कार्य अभी संपन्न हुआ है? ऑप्शन ए है कि ऑप्शन बी है कि ऑप्शन सी है कि ऑप्शन डी है। ऑप्शन ए कह रहा है कि प्रेजेंट इंडेफिनिट होता है, option B past indefinite, option C present continuous, option D present perfect tense. आप लोग कमेंट करें।
Which tense is used for an action just completed. वो कौन सा टेंस होता है जिससे पता चलता है कि कार्य अभी भी बिल्कुल संपन्न हुआ है? जवाब करें आप लोग। Option D, present perfect tense. जैसे I have eaten the food, मैंने भोजन कर लिया है। I have taken the tea, मैंने चाय पी ली है। इस तरह के जो वाक्य आते हैं, ऐसा लगता है कि कार्य बिल्कुल जस्ट अभी कंप्लीट हुआ है। Question number six, which one of the following is a correct sentence. इसमें से कौन सा सेंटेंस करेक्ट है? आप लोग कमेंट करें। I am liking reading books, option B you likes reading books, option C you have liked to read books, option D you like reading books. Comment करें आप लोग, कौन सा सेंटेंस में सही होगा। ऑप्शन बी आपका कट जाएगा क्योंकि you plural है, प्लूरल के साथ लाइक्स का यूज किया गया है जो कि रॉन्ग है। Option D is the right answer, you like reading books. Next question को आप लोग जवाब करें। क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया था, सेवन देखिए। In which tense is am are are used as helping verb. कौन से टेंस में is am are helping verb के रूप में प्रयोग की जाती हैं? Option A present continuous, option B past indefinite, option C past continuous, option D present perfect tense. बहुत इजी क्वेश्चन है, कमेंट करें आप लोग। इज एम आर किस टेंस की हेल्पिंग वर्ब है? सीधी सी बात।
Present continuous tense. कौन सा है? Option A is the right answer, present continuous tense. Next, find out the correct sentence among the following. Find out the correct sentence among the following. दिए गए वाक्य में सही सेंटेंस आपको ढूंढना है, ढूंढ करके आप सही सेंटेंस बताएँ। Ram and Sita plays chess, Ram and Sita has played chess, Ram and Sita was playing chess, Ram and Sita are playing chess. Comment करें आप लोग। जब भी कोई सेंटेंस में एंड का यूज होता है, एंड एक ऐसा कंजक्शन है जो दो नाउन या फिर दो प्रोनाउन को कनेक्ट करता है। जब कोई नाउन प्रोनाउन एंड से जुड़े हों तो फिर उसके बाद जो वर्ब आती है, हेल्पिंग वर्ब जो आती है या वर्ब आती है, वो हमेशा प्लूरल आती है। राम एंड सीता दो लोग हो गए तो प्ले का प्लेज लगा है, गलत हो गया। यहाँ पर, यहाँ पर प्ले में प्लेज, प्लेज लिखा है, ये गलत है। क्या होना चाहिए यहाँ पर? प्ले होना चाहिए। ऑप्शन बी में क्या मिस्टेक है कि राम एंड सीता दो नाउन हो गए तो हैज़ का हैव होना चाहिए, हैज़ का हैव। भाई पहले वाले वाक्य में क्या होना चाहिए? प्ले। दूसरे वाले में क्या होना चाहिए? हैज़ का क्या होना चाहिए? हैव। तीसरा सेंटेंस क्या कह रहा है? राम एंड सीता, इसमें वही मिस्टेक है। राम एंड सीता दो नाउन हैं, वाज का यूज किया गया है, वाज की जगह पर वेयर हो जाए तो वाक्य सही हो जाएगा। Option D is the correct answer. Ram and Sita are playing chess, option D. Next, in which tense the second form of the verb is used.
किस टेंस में मेन वर्ब की सेकेंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है? वाक्य कह रहा है कि वो कौन सा टेंस होता है जिसमें मेन वर्ब की सेकेंड फॉर्म का यूज किया जाता है, यानी मेन वर्ब जो होती है सेकेंड फॉर्म में यूज होती है, वो कौन सा टेंस है? पास्ट इंडिफिनिट है, पास्ट परफेक्ट है, प्रेजेंट परफेक्ट है या पास्ट कंटिन्यूअस है? कमेंट करें आप लोग। इसका जो राइट जवाब होगा option A, past indefinite tense. Next, find out incorrect sentence among the following. दिए गए वाक्य में से आपको रॉन्ग सेंटेंस ढूंढना है, यानी चार विकल्प हैं आपके, फोर मल्टीपल चॉइस विकल्प दिए गए हैं, उनमें से थ्री आपके राइट हैं, वन आपका फॉल्स है, रॉन्ग है। रॉन्ग वाले को ढूंढना है। ऑप्शन ए है कि ऑप्शन बी है कि ऑप्शन सी है कि ऑप्शन डी है। चलिए देखते हैं। Did they sent me any books, क्या ये रॉन्ग है? B, had I known this truth, क्या ये रॉन्ग है? Mohan and Sohan go to school daily, क्या ये रॉन्ग है? आई लव टीचिंग, क्या ये रॉन्ग है? कमेंट करें आप लोग। इसका जो राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। क्या रॉन्ग है? क्योंकि did use किया गया है, फिर उसके बाद जो वर्ब सेंट है ये सेंट ना होकर के सेंड होना चाहिए। Next, which one of the following sentence is in present perfect continuous tense? Which one of the following sentences is in present perfect continuous tense? बताइए प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का कौन सा इसमें सेंटेंस लिखा हुआ है? ऑप्शन ए है कि ऑप्शन बी है कि ऑप्शन सी है कि ऑप्शन डी है? सीधा सा जवाब प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यू, प्रेजेंट है, परफेक्ट है, कंटिन्यूअस है, मतलब हैज बीन हैव बीन जिसमें लगा होगा वो सही हो जाएगा।
ऑप्शन ए में नहीं है, ऑप्शन बी में नहीं है, ऑप्शन सी में भी नहीं है, option D is the correct, क्योंकि ऑप्शन डी में हैज़ बीन हैव बीन का यूज किया गया है। तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस की जो हेल्पिंग वर्ब होती है has been have been. Option D is the correct answer. यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो, क्लास अच्छी लगी हो, तो आप लोग क्लास को शेयर करें। Thank you for watching.